Hi everyone, I welcome you all to Target Competitive and ये रहेगा हमारा लेक्चर नंबर एट रिगार्डिंग केमिस्ट्री यहाँ पे। और ये लेक्चर में हम यहाँ पे कवर अप करेंगे केमिकल रिएक्शन को। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था केमिकल चेंज और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में हमें कवर अप करना है chemical reaction regarding important compounds, ठीक, जो कि सिलेबस में मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे हम देखेंगे chemical reaction, but last lecture में मैंने आपको केमिकल चेंज डिटेल में कवर कराए थे और लास्ट वहाँ पे मैंने तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोले थे कि how to identify chemical change या केमिकल रिएक्शन। जब भी कोई भी सबस्टेंस की कंपोजिशन जो है ना वो चेंज हो उसे कहते हैं भाई केमिकल चेंज, या वहाँ पे केमिकल रिएक्शन हो रही है। या अगर वो रिएक्शन या वो चेंज जो है ना वो रिवर्स नहीं हो रही है तो वो भी क्या है, वहाँ पे भी है केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व हो। या अगर वहाँ पे जो एनर्जी है ना वो या रिलीज हो रही है या गेन हो रही है, तो इन चीज़ों को हम कहते हैं कि यहाँ पे केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व है। एंड ये वाली एग्जाम्पल्स मैंने आपको मेंशन की थी और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स है, वो वाले लेक्चर में जाइएगा अगर आपने लास्ट लेक्चर नहीं देखा है तो। चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे केमिकल रिएक्शन को, ठीक। अब पहले देखेंगे हम केमिकल रिएक्शन होती क्या है, ठीक। केमिकल रिएक्शन ये एक प्रोसेस होती है, पहले आपको ये जानना है, जहाँ पे वन और मोर जो केमिकल सब्सटेंस हैं वो रिएक्ट करती हैं, या तो एक सब्सटेंस रिएक्ट करेंगी या तो उससे ज़्यादा सब्सटेंस रिएक्ट करेंगी विथ अनदर या with other chemical substance. Let मेरे पास है ए, ये रिएक्ट करता है विथ बी, ठीक, तो ये रिएक्ट करता है विथ बी एंड ये मेरे को देता है सी प्लस डी। तो ए एंड बी यहाँ पे क्या हो गए, यहाँ पे ये हो गई केमिकल सब्सटेंस, इन्होंने यहाँ पे कंबाइन किया और इन्होंने न्यू सब्सटेंस कौन सी बनाई, सी एंड डी। तो ये हो गई भाई केमिकल रिएक्शन, ठीक, इन्हें इसे कहते हैं हम केमिकल रिएक्शन, जहाँ पे एक या एक से ज़्यादा, ठीक, जहाँ पे एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंस क्या हो जाए कंबाइन विथ अनदर सब्सटेंस, ठीक, तो वहाँ पे क्या बनते हैं, वहाँ पे नए कंपाउंड्स बनते हैं या नई सब्सटेंस बनती है, तो इसको कहते हैं हम भाई केमिकल रिएक्शन। तो यहाँ पे केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, यहाँ पे एक तो रिएक्टेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, दूसरे प्रोडक्ट्स, ठीक। अब हम देखेंगे रिएक्टेंट्स क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, बिल्कुल सिंपल है, काफ़ी सिंपल, ठीक। तो रिएक्टेंट्स रिएक्टेंट्स वो केमिकल सब्सटेंस होती हैं जो हमारे पास ओरिजिनली होती हैं। क्या होती हैं भाई ओरिजिनली। लेट मैं बोलूँगा ए और बी, ये मेरे पास ऑलरेडी हैं। मैंने क्या किया, मैंने ए और बी को मिक्स किया तो वहाँ पे कोई सी बन गया, ठीक, वहाँ पे कोई नया केमिकल या कोई नई नई सब्सटेंस सी बन गई। तो ए एंड बी जो है ना ये ऑलरेडी मेरे पास हैं, क्या है मेरे पास ऑलरेडी हैं, तो इनको मैं कहूँगा ये है भाई रिएक्टेंट। क्या है रिएक्टेंट, ठीक। लाइक वाटर देखते हो आप, क्या देखते हो आप, आप देखते हो वाटर को, ठीक। तो वाटर में क्या होता है, वाटर में एक्चुअली पहले हाइड्रोजन होता है, फिर ऑक्सीजन होता है, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब कंबाइन होते हैं ना तो वहाँ पे क्या बनता है, एच टू ओ यानी कि वाटर बनता है। तो मैं बोलूँगा जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है ना ये क्या है, ये है रिएक्टेंट। और जो नया कंपाउंड बन रहा है ना, लाइक यहाँ पे हाइड्रोजन ऑक्साइड, हाइड्रोजन डाइऑक्साइड यहाँ पे बनता है, हाइड्रोजन डाइऑक्साइड यानी कि एच टू ओ यहाँ पे रखिएगा याद, H two O hydrogen dioxide बनता है, ठीक। तो जो हाइड्रोजन डाइऑक्साइड या जिसे हम वाटर कहते हैं आम लैंग्वेज में, तो ये क्या है भाई, ये है प्रोडक्ट। क्या है प्रोडक्ट, यानी कि ये जो है ना, ये दो हाइड्रोजन ऑक्सीजन, ये है यहाँ पे रिएक्टेंट, वाटर जो निकल के आया या हाइड्रोजन डाइऑक्साइड वो निकल के आया प्रोडक्ट। सेम यहाँ पे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, ये क्या है रिएक्टेंट, एंड मैग्नीशियम ऑक्साइड जो बना इनसे वो है प्रोडक्ट। लाइक यहाँ पे जिंक और sulphuric acid H two S O four, तो वो क्या बनाती हैं, वो बनाती हैं जिंक सल्फेट एंड हाइड्रोजन। क्या बनाती हैं, जिंक सल्फेट एंड हाइड्रोजन। तो जिंक एंड सल्फ्यूरिक एसिड ये है यहाँ पे reactant, and zinc sulphate and hydrogen जो निकल के आए वो बने यहाँ पे प्रोडक्ट। एंड रिएक्शन में आप ऑलवेज देखोगे कि जो लेफ्ट हैंड पोर्शन है ना वहाँ पे रिएक्ट रिएक्टेंट्स को लिखा जाता है, और जो राइट पोर्शन है ना ये एरो के राइट में यहाँ पे क्या लिखा जाता है, यहाँ पे प्रोडक्ट्स को लिखा जाता है, ठीक। तो प्रोडक्ट्स क्या होती हैं, ये होती हैं न्यू सब्सटेंस, ठीक। ओरिजिनल सब्सटेंस क्या होती हैं, रिएक्टेंट्स, ठीक। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब कुछ कैरेक्टरिस्टिक होते हैं chemical रिएक्शन से, यानी कि किन चीज़ों से आप एक chemical रिएक्शन को पहचान सकते हो कि यहाँ पे chemical रिएक्शन हुई है। पहला है इवोल्यूशन ऑफ ए गैस, जहाँ पे कोई गैस इवॉल्व हो जाए, यानी कि बाहर क्या निकल के आए, गैस। कोई भी रिएक्शन में अगर गैस बाहर निकल के आए तो वो है chemical रिएक्शन। लाइक अगर जिंक और sulphuric acid H two S O four को मिलाया जाए ना, तो वहाँ पे क्या बनता है, वहाँ पे जिंक सल्फेट बनता है, और बाहर क्या निकल के आता है, वहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल के आता है। तो ये हो गई भाई chemical रिएक्शन। नेक्स्ट है फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। अगर कहीं पे प्रेसिपिटेट बनता है, प्रेसिपिटेट क्या होता है यहाँ पे हम देखेंगे, ठीक। मेरे पास है बेरियम क्लोराइड और मेरे पास है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक। बेरियम क्लोराइड ये है, ये ये वाले कंटेनर कंटेनर में है मेरे पास बेरियम क्लोराइड एंड यहाँ पे है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सल्फ्यूरिक एसिड को मिक्स कर रहा हूँ विथ बेरियम क्लोराइड। क्या कर रहा हूँ, सल्फ्यूरिक एसिड को मिक्स कर रहा हूँ यहाँ पे विथ बेरियम क्लोराइड। तो यहाँ पे देखिए ये जो प्रेसिपिटेट बन रहा है, देखिए यहाँ पे वाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है, तो ये हो गया वाइट प्रेसिपिटेट किसका, बेरियम सल्फेट का। यहाँ पे यानी कि यहाँ पे प्रेसिपिटेट बन रहा है, देखिए ये वाला जो वाइट आपको दिख रहा है ना, ये कलर, ये क्या बन रहा है, प्रेसिपिटेट। तो ये हो गया भाई फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। नेक्स्ट है चेंज इन कलर। अगर कलर कहीं पे चेंज हो जाए during reaction of sulphuric dioxide and potassium dichromate, जब भी सल्फ्यूर सल्फर डाइऑक्साइड और पोटेशियम डाइक्रोमेट रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पे जो कलर होता है ना वो ऑरेंज से कन्वर्ट होता है किसमें, ग्रीन में। यानी कि इनिशियली जो कलर होता है वो ऑरेंज होता है, फिर जो कलर निकल के आता है वो निकल के आता है ग्रीन के साथ पोटेशियम डाइक्रोमेट का। नेक्स्ट है चेंज इन टेम्परेचर। ये बस आपको याद रखने, आपको पेपर में नहीं पूछा जाएगा, खाली आपको ये पूछा जाएगा कि which of the following is not a characteristic of chemical reaction. ये चीज़ें आपको याद रखनी है, डिटेल में आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, खाली ये याद रखना है कि ये कैरेक्टरिस्टिक है या नहीं है chemical रिएक्शन का। नेक्स्ट है यहाँ पे चेंज इन टेम्परेचर, काफ़ी इंपॉर्टेंट, चेंज इन टेम्परेचर काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ पे जो रिएक्शंस होती हैं वो दो टाइप्स में डिवाइड की जाती हैं। एक होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, नेक्स्ट होती है इंडोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जहाँ पे हीट जो है ना वो जनरेट होती है या हीट प्रोड्यूस होती है। ऑलरेडी हमने कहाँ पे भी देखा फिजिक्स में, जब मैंने आपको न्यूक्लियर फ्यूजन और फिशन बताया था वहाँ पे भी मैंने मेंशन किया था एक्सोथर्मिक और इंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन जहाँ पे हीट प्रोड्यूस हो, लाइक हम बोलेंगे जब कैल्शियम ऑक्साइड किससे मिलता है, जब कैल्शियम ऑक्साइड मिक्स होता है विथ वाटर तो वहाँ पे बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या बनता है? Calcium hydroxide, C A O H whole twice वहाँ पे निकल के बनता है और वहाँ पे हीट निकल के आती है। तो जब हीट निकल के आई ना, हीट हाँ यहाँ पे प्रोड्यूस हुई ना या जनरेट हुई ना, तो इसे कहते हैं हम भाई एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब इंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है? इंडोथर्मिक रिएक्शन में हीट एब्जॉर्ब होती है, हीट एब्जॉर्ब होती है, like calcium carbonate C A C O three. Calcium carbonate को अगर हमें ब्रेक करना है किसमें, कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में, तो कैल्शियम कार्बोनेट को हमें हीट करनी होगी, यहाँ पे हीट देनी होगी, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब करेगा। तो यहाँ पे क्या हो रही है, हीट एब्जॉर्ब हो रही है। तो इस टाइप की रिएक्शन जहाँ पे फिर हमें प्रोडक्ट्स मिले कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, तो इस टाइप की रिएक्शन को हम बोलते हैं इंडोथर्मिक रिएक्शन, जहाँ पे हीट एब्जॉर्ब हो रही है, यानी कि यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है। पहले केस में हमने देखा कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर मिल रहे हैं तो वहाँ पे हीट इवॉल्व हो रही है, हीट जनरेट हो रही है, ठीक। तो ये होगी एक्सोथर्मिक, ये होगी इंडोथर्मिक। एंड जो कंबशन रिएक्शंस होती हैं, जो कंबशन रिएक्शंस होती हैं जहाँ पे बर्निंग होती है, जहाँ पे बर्निंग इन्वॉल्व होती है या रेस्पिरेशन, ये होती हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी कि यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे हीट जनरेट होती है, चाहे कोई भी कंबशन रिएक्शन हो, कोई भी बर्निंग की रिएक्शन हो, जहाँ पे बर्निंग आए वहाँ पे क्या होती है, हीट प्रोड्यूस होती है। तो ये होती है एक्सोथर्मिक, इनको याद रखिए, पेपर में पूछा जाता है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन, जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती है, लाइक हमने देखा कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट टूट रहा है यहाँ पे किसमें, एक तो कैल्शियम ऑक्साइड में, देन कार्बन डाइऑक्साइड में। तो जब भी एक कंपाउंड ब्रेक हो जाए कोई दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड्स में, तो हम कहते हैं इसे ये होगी डिकम्पोजिशन रिएक्शन। क्या होगी? डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो जितनी भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन होती है ना वो होती है इंडोथर्मिक, यानी कि वहाँ पे हीट क्या होती है वो एब्जॉर्ब होती है। या अगर इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर आप देखोगे, ठीक, वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस यानी कि एच टू ओ किसमें कन्वर्ट होना, एच टू और ऑक्सीजन में, यानी कि यहाँ पे वाटर में क्या करना होता है, यहाँ पे वाटर को इलेक्ट्रिसिटी देनी होती है ताकि वहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल के आए। तो यहाँ पे इस रिएक्शन में भी क्या होता है, यहाँ पे इंडोथर्मिक रिएक्शन इसे बोला जाता है। या फोटोसिंथेसिस रिएक्शन जो होती है वो भी होती है इंडोथर्मिक, ठीक, यानी कि वहाँ पे क्या होती है भाई, हीट एब्जॉर्ब होती है। नेक्स्ट है भाई चेंज इन स्टेट। तो यहाँ ये हो गया पांचवा कैरेक्टरिस्टिक, चेंज इन स्टेट। देखिए अगर आपने वैक्स देखा होगा, कैंडल वैक्स, ये नीचे वाला पोर्शन जो है ना ये है कैंडल वैक्स, ठीक। तो कैंडल वैक्स ड्यूरिंग कंबशन, जब ये वाला पोर्शन जो है ना मोमबत्ती का ये पूरा ख़त्म हो जाए और वहाँ पे खाली वैक्स वाला पोर्शन रह जाए, तो वैक्स जो है ना ये क्या होता है, ये होता है सॉलिड फॉर्म में इनिशियली, और जब मोमबत्ती फिनिश अप होना लास्ट स्टेज पे पहुंचती है, जहाँ पे ये फिनिश होती है, तो जहाँ पे इसकी बर्निंग जो है वो कंप्लीट होती है, तो वहाँ पे वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है। तो ये हो गया चेंज इन स्टेट, यानी कि ये वैक्स जो था ये इनिशियली सॉलिड में था और ये किसमें कन्वर्ट हो गया, लिक्विड और गैसियस स्टेट में। तो ये भी है भाई कैरेक्टरिस्टिक। तो ये पांच कैरेक्टरिस्टिक याद रखिएगा, यानी कि गैस इवॉल्व होता है, देन प्रिसिपिटेट फॉर्म होता है, चेंज इन कलर होता है, चेंज इन टेम्परेचर होता है और चेंज इन स्टेट, ठीक ठीक। यहाँ पे अब देखेंगे हम केमिकल इक्वेशन, ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब केमिकल इक्वेशन क्या होती है, ये होता है मेथड ताकि हम रिप्रेजेंट करें एक केमिकल रिएक्शन को, यानी कि अगर एक केमिकल रिएक्शन होती है तो हम इसको रिप्रेजेंट करें इन टर्म्स ऑफ फॉर्मूले या इन टर्म्स ऑफ सिंबल, ठीक, या इन टर्म्स ऑफ फार्मूला या इन टर्म्स ऑफ सिंबल। यानी कि वाटर बन रहा है हमारे पास जो है ना, वाटर बन रहा है किसकी वजह से, एक तो जब हाइड्रोजन गैस कंबाइन हो जाए किससे, किसके साथ, ऑक्सीजन गैस के साथ, तो वहाँ पे क्या बनता है, वहाँ पे वाटर बनता है। तो इसी को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, सिंबल से या फार्मूले से, तो इसे कहा जाता है chemical equation. Like H two plus oxygen देता है हमें एच टू ओ, तो ये हो गई केमिकल इक्वेशन, ठीक। नेक्स्ट है यहाँ पे लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन या केमिकल इक्वेशन से रिलेट दो इंपॉर्टेंट लॉज हैं, ठीक। एक होता है law of conservation of mass, then next होता है law of constant proportions. Law of conservation of mass काफ़ी इंपॉर्टेंट, किसने दिया, ये दिया भाई लेवोजियर ने। Law of conservation of mass जो है ये क्या कहता है, ये कहता है कि जो मास है ना वो कांस्टेंट रहता है, यानी कि अगर इनिशियली आपने रिएक्टेंट्स को मिक्स किया तो जो इनिशियल मास था वो कांस्टेंट रहेगा, जो प्रोडक्ट बनेंगे ना वहाँ पे वही मास निकल के आएगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे ये क्या कहता है। तो जब कार्बन और ऑक्सीजन मिलते हैं, ठीक, कार्बन और ऑक्सीजन मिलते हैं तो वहाँ पे क्या प्रोड्यूस होता है, वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होता है। तो कार्बन जो है ना, कार्बन का एटॉमिक मास जो है वो है ट्वेल्व, क्या है ट्वेल्व, एंड ऑक्सीजन का एटॉमिक मास है, याद रखिएगा कार्बन का एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व, ऑक्सीजन का होता है भाई सिक्सटीन, क्या होता है सिक्सटीन। तो देखिए यहाँ पे एक कार्बन और दो ऑक्सीजन के एटम मिल रहे हैं, तो ऑक्सीजन कितने हैं दो, यानी कि ओ एंड ओ हो गए सिक्सटीन एंड सिक्सटीन, तो ये हो गया टोटल thirty two, thirty two plus twelve हो गया यहाँ पे फोर्टी फोर। तो देखिए कार्बन प्लस ऑक्सीजन जो रिएक्टेंट्स मिल रहे हैं इनका टोटल जो मैस है ना वो कितना है फोर्टी फोर ग्राम। देखिए अब इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है या प्रोडक्ट बन रहा है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो एटॉमिक मास होता है वो हमेशा कितना होता है, 44 ग्राम। तो ये कहता है law of conservation of mass, यानी कि mass can neither be created not destroyed, ठीक। तो ये दिया था लेवोजियर ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये नाम पूछा जाता है कि लेवोजियर ने कौन सा लॉ दिया था। नेक्स्ट है यहाँ पे लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ठीक। ये क्या कहता है, ये कहता है कि एक केमिकल कंपाउंड जो होता है वो ऑलवेज कॉन्सिस्ट रहता है सेम एलिमेंट्स का, या वो सेम एलिमेंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो कंबाइन रहते हैं प्रॉपर प्रपोर्शन में। क्या प्रॉपर प्रपोर्शन में, लाइक आप देखोगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वो मिला मिलके क्या बनाते हैं, वाटर, एच टू ओ। तो एच टू ओ जब भी आपके दिमाग में आएगा एच टू ओ, तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन होंगे ना, हाइड्रोजन ऑलवेज दो होंगे, ऑक्सीजन एक होगा। तो यहाँ पे रेशियो क्या हुआ, रेशियो हुआ टू इज टू वन। क्या हुआ, टू इज टू वन, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कंबाइन होके वाटर का मॉलिक्यूल बनाते हैं। और वाटर मॉलिक्यूल कहाँ कहीं पे भी आप देखोगे ना तो वाटर मॉलिक्यूल में सेम रेशियो होगा किसका, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का टू इज टू वन। तो ये कहता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ये दिया था प्रोस्ट ने, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन और अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, ठीक। बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में क्या होते हैं, यहाँ पे दोनों साइड्स जो होते हैं नंबर ऑफ एटम्स या हम बोले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो सेम रहते हैं, प्रोडक्ट साइड में भी और रिएक्टेंट साइड में। ये है रिएक्टेंट साइड और ये है प्रोडक्ट साइड। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो नंबर ऑफ एटम्स या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो सेम रहते हैं, ठीक। काफ़ी इंपॉर्टेंट, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट, एक दो बार पूछा जा चुका है कि जो बैलेंस्ड रिएक्शन में क्या बैलेंस किए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, तो याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। तो देखिए यहाँ पे जिंक का एक एटम और यहाँ पे जिंक का एक एटम निकल के आ रहा है। देखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के दो एटम, यहाँ पे हाइड्रोजन के दो एटम, सल्फेट का एक एटम और यहाँ पे सल्फेट का एक एटम। तो ये होगी बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। नेक्स्ट देखिए unbalanced chemical equation, what H two plus oxygen यहाँ पे क्या दे रहा है हमें, एच टू ओ। देखिए ये है अनबैलेंस्ड रिएक्शन। देखिए हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल, ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल, टू प्लस टू, तो यहाँ पे, यहाँ पे रिएक्टेंट साइड में कितने मॉलिक्यूल हैं, फोर, और यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट साइड में एच टू ओ, हाइड्रोजन के कितने, दो मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल, तो हो गया थ्री। तो ये है अनबैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन। तो देखिए यहाँ पे चार मॉलिक्यूल और यहाँ पे तीन मॉलिक्यूल, तो इन रिएक्शन को हमें क्या करना होता है, बैलेंस करना होता है। हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा two into H two O, यानी कि हाइड्रोजन कितने, चार, और ऑक्सीजन कितने, यहाँ पे दो एटम, ठीक। तो इस साइड में भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे हाइड्रोजन को दो मल्टीप्लाई करेंगे। तो इस साइड में अब देखिए हाइड्रोजन के टोटल चार और ऑक्सीजन के टोटल दो, तो टोटल हो गए छः, और इस साइड में भी टोटल हो गए छः। तो अब ये हो गई बैलेंस्ड इक्वेशन, यानी कि two times H two plus oxygen gives two times H two O, ठीक। नेक्स्ट है यहाँ पे टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट पांच टाइप्स की रिएक्शंस को हमें यहाँ पे देखना है।
जो कि पहली रिएक्शन है यहाँ पे combination reaction. Simple combination reaction, combination name ही है यहाँ पे कॉम्बिनेशन, यानी कि यहाँ पे क्या होता है, देखिए तीन टाइप से कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है। या तो दो एलिमेंट कंबाइन होते हैं वो कंपाउंड बनाते हैं, सुनिए मेरी बात को, दो एलिमेंट कंबाइन होते हैं वो कंपाउंड को बनाते हैं, या तो दो कंपाउंड कंबाइन होते हैं वो किसी और कंपाउंड या एक से ज़्यादा कंपाउंड बनाते हैं, या तो एक कंपाउंड और एक एलिमेंट कंबाइन होता है, या तो टू एलिमेंट्स या तो टू कंपाउंड्स या तो एक एलिमेंट और एक कंपाउंड कंबाइन होता है और वहाँ पे क्या होते हैं, नए कंपाउंड बनते हैं। तो इन रिएक्शंस को हम कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। लाइक देखिए एच टू प्लस ऑक्सीजन क्या दे रहा है हमें, टू एच टू ओ। इस रिएक्शन को खुद ही बैलेंस किए कीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार पेपर्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट लेक्चर में जो हम देखेंगे chemical names of important substance, वहाँ पे हम ये कवर अप करेंगे। बट यहाँ पे याद रखिएगा कि कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है ना, इसे कहा जाता है quick lime, K K U I K quick L I M E lime, Q U I K quick, K U I C K quick, L I M E lime, quick lime. काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार पेज पेपर्स में पूछा जा चुका है कि क्विक लाइम जो होता है ये क्या होता है, तो ये होता है C O C A O calcium oxide. तो जब ये वाटर के साथ मिलता है ना तो ये बनाता है calcium hydroxide, C A O H whole two S, calcium hydroxide, और इसे कहा जाता है स्लेकड लाइम। ये भी पेपर में पूछा जा चुका है स्लेकड लाइम की फॉर्मूला, ठीक। तो स्लेकड लाइम जो होता है ना ये फिर कंबाइन होता है विथ कार्बन डाइऑक्साइड और देता है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट की फॉर्मूला याद रखिएगा C A C O three. Next reaction देखिए यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड किससे मिल रहा है, ऑक्सीजन से, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड निकल के आ रहा है। तो ये भी क्या है यहाँ पे, ये भी है यहाँ पे वही कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या है यहाँ पे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। और ये इक्वेशन को भी यहाँ पे बैलेंस कीजिएगा। सिंपली यहाँ पे टू टाइम्स कार्बन मोनोऑक्साइड लिखिएगा और यहाँ पे टू टाइम्स कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक। तो ये हो गए कॉम्बिनेशन रिएक्शन, जहाँ पे दो एलिमेंट्स या दो कंपाउंड या एक एलिमेंट और एक कंपाउंड मिलता है और वो नए कंपाउंड्स बनाते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होती है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक एलिमेंट जो होता है ना वो डिकम्पोज होता है। क्या होता है, डिकम्पोज, या वो एलिमेंट या वो कंपाउंड, यहाँ पे कंपाउंड, सॉरी एलिमेंट नहीं बल्कि कंपाउंड, जो कंपाउंड होता है वो ब्रेक होता है, वो ब्रेक होता है दो, दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड्स में, ठीक। यहाँ पे देखिए calcium carbonate C A C O three, और डिकम्पोजिशन रिएक्शन जो होती है ना यहाँ पे तीन चीज़ें इन्वॉल्व होती है, एक heat, then electricity, then light, ठीक। यानी कि इन तीन चीज़ों की मदद से डिकम्पोजिशन होती है एक कंपाउंड की। देखिए कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट को हीट अप करते हैं हम ताकि वह वहाँ से हमें मिले कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो ये है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। देखिए H two O, H two O किसमें ब्रेक हो रहा है? एक तो हाइड्रोजन में, दूसरा ऑक्सीजन में, ठीक, किसकी हेल्प से? इलेक्ट्रिसिटी। नेक्स्ट है यहाँ पे A G B R, A G हो गया सिल्वर, सिल्वर ब्रोमाइड। तो सिल्वर ब्रोमाइड किसमें यहाँ पे कन्वर्ट हो रहा है? सिल्वर और ब्रोमीन एटम में, ठीक, यहाँ पे ब्रोमीन एलिमेंट में। तो ये होता है लाइट की हेल्प से। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगी जब एक कंपाउंड ब्रेक हो जाए एक या एक से ज़्यादा कंपाउंड्स में, तो वो होती है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। क्या होती है? Decomposition reaction. नेक्स्ट है यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे आपको देखनी होगी रिएक्टिविटी सीरीज जहाँ पे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। एंड अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज अच्छे से याद है, you can easily figure out कि कौन सा एलिमेंट यहाँ पे डिस्प्लेस होगा। तो पहले देखेंगे हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होती है, यहाँ पे जो एलिमेंट्स होते हैं ना वो डिस्प्लेस होते हैं या रिप्लेस होते हैं। याद रखिएगा एलिमेंट्स जो होते हैं वो रिप्लेस होते हैं या डिस्प्लेस होते हैं, ठीक। तो from their original compounds, like यहाँ पे है, आ, यहाँ पे कॉपर सल्फेट को किससे मिलाया गया है, यहाँ पे जिंक के साथ, कॉपर सल्फेट प्लस जिंक। और देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, जिंक सल्फेट। इनिशियली क्या था, कॉपर सल्फेट, किससे मिलाया, जिंक से। अब यहाँ पे जिंक सल्फेट बन रहा है और कॉपर बाहर निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे जिंक ने क्या किया, जिंक ने यहाँ पे कॉपर को डिस्प्लेस किया। क्या किया, कॉपर को डिस्प्लेस किया या कॉपर को रिप्लेस किया, तब जाके वहाँ पे जिंक सल्फेट बना और कॉपर बाहर निकल के आया, ठीक। तो अब आपको यहाँ पे कंफ्यूजन होगा कि ये रिप्लेसमेंट या डिस्प्लेसमेंट किसकी होगी और कौन करेगा, यहाँ पे कौन रिप्लेस होगा और कौन रिप्लेस नहीं होगा। नेक्स्ट रिएक्शन में देखिए magnesium plus H C L, ठीक, magnesium plus H C L. तो देखिए यहाँ पे M G C L two आ रहा है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन जो है ना वो यहाँ पे क्या हो रहा है, वो डिस्प्लेस हो रहा है, और इससे डिस्प्लेस कौन कर रहा है, यहाँ पे मैग्नीशियम। देखिए हाइड्रोजन बाहर निकल के आ रहा है, तो ये है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो एच सी एल में इस टाइम मैग्नीशियम रिप्लेस कर रहा है किसको, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को, ताकि वहाँ पे मैग्नीशियम क्लोराइड बने। तो अब देखेंगे हम डिस्प्लेसमेंट कौन होंगे और डिस्प्लेसमेंट कौन एलिमेंट नहीं होंगे। तो ये है यहाँ पे रिएक्टिविटी सीरीज, इन एलिमेंट्स को आपको याद रखना है, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold. And hydrogen जो है ना यहाँ पे, ये है यहाँ पे ओरिजिन। क्या है यहाँ पे ओरिजिन, ये है यहाँ पे फिक्स पॉइंट। क्या है भाई, ये है फिक्स पॉइंट यहाँ पे, ठीक, हाइड्रोजन। अब हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी एलिमेंट है, ये जो आपको रेड में दिख रहे हैं यहाँ पे, जितने भी एलिमेंट है हाइड्रोजन के ऊपर, अच्छे से सुनिए, जितने भी एलिमेंट हाइड्रोजन के ऊपर होते हैं ना, ये मोर रिएक्टिव होते हैं। क्या होते हैं, मोर रिएक्टिव, यानी कि ये क्षमता रखते हैं कि ये एक कंपाउंड में से एक एलिमेंट को रिप्लेस करें। क्या करें, रिप्लेस। देखिए मैग्नीशियम है यहाँ पे, ठीक, मैग्नीशियम। देखिए मैग्नीशियम किसको रिप्लेस कर रहा है, हाइड्रोजन को, क्योंकि मैग्नीशियम जो है वो है एबो हाइड्रोजन। तो जितने भी एलिमेंट एबो हाइड्रोजन होंगे ना, वो ये क्षमता रखेंगे कि वो एक कंपाउंड में से एक एलिमेंट को रिप्लेस करेंगे या डिस्प्लेस करेंगे, यानी कि धक्का दे के बाहर निकालेंगे, इनमें इतनी क्षमता है, ठीक। तो ये रिएक्शन में देखिए कॉपर सल्फेट और जिंक, तो जिंक जो है ना ये कॉपर को क्या कर रहा है, यहाँ पे डिस्प्लेस कर रहा है। देखिए कॉपर कहाँ पे है, कॉपर देखिए यहाँ पे कॉपर और यहाँ पे देखिए जिंक। तो जिंक देखिए रेड में है तो जिंक में ज़्यादा ताकत है यहाँ पे, तो ये क्या करेगा, ये कॉपर को डिस्प्लेस करेगा, धक्का दे के बाहर निकालेगा। देखिए कॉपर सल्फेट और जिंक, देखिए जिंक क्या कर रहा है यहाँ पे, कॉपर को बाहर धक्का देकर बाहर निकाल रहा है और खुद किसके साथ रल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है, ये मिल रहा है यहाँ पे कॉपर सल्फेट के साथ, ठीक, कॉपर सल्फेट के साथ, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो ये नाम याद रखिएगा और यहाँ पे ट्रिक है इनको याद रखने के लिए। Please stop calling me as zebra, instead try learning how crucial moment save gold. तो प्लीज़ यहाँ पे पोटेशियम, स्टॉप यहाँ पे sodium, calling calcium, me magnesium, A aluminium, zebra, zinc, instead iron, tin, try lead, learning and यहाँ पे Sam, how crucial moment save gold. तो ये याद रखिएगा ट्रिक को। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि मर्क्यूरी और अल्मोनियम में ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, तो कौन है, अल्मोनियम, क्योंकि अल्मोनियम जो है वो है एबो हाइड्रोजन और मर्क्यूरी जो है वो है below hydrogen. And most reactive element कौन है, वो है पोटेशियम, एंड लीस्ट रिएक्टिव कौन है रिएक्टिविटी सीरीज में, वो है गोल्ड। तो जितने भी एलिमेंट एबो हाइड्रोजन हैं वो क्या करेंगे, डिस्प्लेस करेंगे, और जो नीचे है ना वो डिस्प्लेस नहीं कर पाएंगे। यानी कि जो हाइड्रोजन के ऊपर जो आपको ये एलिमेंट्स दिख रहे हैं ना रेड में, ये काफ़ी ताकतवर हैं, ये एक कंपाउंड से एक एलिमेंट को डिस्प्लेस करके बाहर निकालते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे double displacement reaction. Double displacement यानी कि यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो होती है ना वो दो बार होती है, बाकी सेम है लाइक डिस्प्लेसमेंट, खाली डबल डिस्प्लेसमेंट यानी कि यहाँ पे टू टाइम्स रिप्लेसमेंट होती है। देखिए यहाँ पे B A C L two N A two S O four, देखिए B A C L, B A किसके साथ मिल रहा है, एस ओ फोर के साथ, ठीक, एंड एन ए जो है ना ये किसके साथ मिल रहा है, यहाँ पे सी एल के साथ। देखिए यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट हो गई, ठीक। नेक्स्ट है यहाँ पे रिडॉक्स रिएक्शन। रिडॉक्स रिएक्शन जो होती है ना ये होती है combination of oxidation and reduction reaction, यानी कि जहाँ पे एक ही रिएक्शन में ऑक्सीडेशन भी हो रिडक्शन भी हो, तो इन रिएक्शन को बोला जाता है रिडॉक्स रिएक्शन। तो ऑक्सीडेशन क्या होती है, ऑक्सीडेशन होती है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि अगर ये एलिमेंट ए है आप इसको ऑक्सीजन जो है वो एड अप करोगे तो ये होगी ऑक्सी ऑक्सीडेशन, या आप ये एलिमेंट से रिमूव करोगे हाइड्रोजन, क्या करोगे, रिमूव हाइड्रोजन, ठीक, इसे भी ऑक्सीडेशन कहा जाएगा। रिडक्शन, जब आप एक एलिमेंट को ऐड करोगे हाइड्रोजन, यानी कि प्लस हो गया ऐड, या माइनस ऑक्सीजन रिमूव करोगे तो वो होगी रिडक्शन। क्या होगी, reduction. Oxidation addition of oxygen या removal of hydrogen, reduction addition of hydrogen या रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, ठीक। नेक्स्ट है oxidising agent and reducing agent. Oxidising agent.
वो सब्सटेंस, ठीक, जो ऑक्सीजन दे, ठीक, जो ऑक्सीजन दे या रिमूव क्या करे हाइड्रोजन, इन सब्सटेंस को कहा जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और reducing agent, the substance which give hydrogen, जो हाइड्रोजन दे या रिमूव किसको करें, ऑक्सीजन को, उनको कहा जाता है रिड्यूसिंग एजेंट। यहाँ पे समझते हैं, ठीक, रिएक्शन में यहाँ पे है रिएक्शन, यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन, ठीक, प्लस हाइड्रोजन, ये क्या दे रहा है, कॉपर और वाटर को, ठीक, कॉपर और वाटर को। यहाँ पे देखिए अच्छे से, ठीक, तो देखिए कॉपर ऑक्साइड, कॉपर ऑक्साइड में क्या है, कॉपर और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। देखिए अब जो है ना आफ्टर रिएक्शन जो खत्म हुई, यहाँ पे कॉपर निकल के आया बाहर, और हाइड्रोजन देखिए हाइड्रोजन में क्या एडअप हुआ, ऑक्सीजन, यानी कि हाइड्रोजन को यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड हुआ और कॉपर से ऑक्सीजन बाहर निकला, बाहर निकला। तो यहाँ पे ऑक्सीडाइज्ड सबस्टेंस कौन है, वो है हाइड्रोजन, यानी कि हाइड्रोजन को ऐड हुआ ऑक्सीजन, यानी कि यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुई, ठीक, हाइड्रोजन में। एंड रिडक्शन किस में हुई, जो कॉपर है ना, ये कॉपर ऑक्साइड जो है ना, इसमें ऑक्सीजन को रिमूव किया गया, तो ये बना कॉपर। तो मैंने बोला जब ऑक्सीजन को ऐड किया जाएगा, देखिए यहाँ पे जब ऑक्सीजन को ऐड किया जाएगा तो वो है भाई क्या, ऑक्सीडेशन। एंड रिडक्शन, जब ऑक्सीजन को रिमूव किया जाएगा, जब ऑक्सीजन को रिमूव किया जाएगा तो वो है भाई रिडक्शन। देखिए रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो गया reduction, and addition of oxygen हो गया भाई ऑक्सीडेशन। तो हाइड्रोजन में क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन हो रही है, और कॉपर ऑक्साइड में क्या हो रही है, रिडक्शन। तो हम बोलेंगे जो ऑक्सीडाइज्ड सब्सटेंस है यहाँ पे वो है हाइड्रोजन, एंड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, वो है कॉपर ऑक्साइड, वो है भाई copper oxide. And reduced substance कौन है यहाँ पे, कॉपर ऑक्साइड, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन निकाला जा रहा है, बाहर निकल रहा है, ठीक। तो रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, हाइड्रोजन, ठीक। नेक्स्ट है आपके लिए यहाँ पे हाइड्रोजन सल्फाइड एंड क्लोरीन, ये क्या दे रहे हैं, ये दे रहे हैं सल्फर और दे रहे हैं two times H C L, ये आपके लिए यहाँ पे मैंने छोड़ा है, ठीक। नेक्स्ट देखेंगे हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस, ठीक। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे the correct order of reactivity. काफ़ी बार रिएक्टिविटी सीरीज पे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने लाया है। तो करेक्ट ऑर्डर आपसे पूछ रहा है रिएक्टिविटी सीरीज का। मैंने आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद रखने के लिए ट्रिक अभी मेंशन की, ठीक, अभी ट्रिक मेंशन की। तो पहले जो एलिमेंट्स हैं, please stop calling me a zebra, ठीक, पोटेशियम तो पहले आता है पोटेशियम, देन स्टॉप यानी कि sodium, calling calcium, me magnesium. तो करेक्ट क्या रहेगा, ऑप्शन सी यहाँ पे, ठीक। पोटेशियम जो है ना ये ग्रेटर रिएक्टिव है, रिएक्टिव है then sodium, then calcium, then magnesium, ठीक। Next question, which of the following is the most reactive metal, ठीक, आयरन, गोल्ड, मैग्नीशियम, सोडियम। तो यहाँ पे क्या है रिएक्टिविटी सीरीज में आयरन, गोल्ड, मैग्नीशियम, सोडियम। तो हमें पता होता है पहले होता है पोटेशियम, देन होता है भाई सोडियम, देन होता है कैल्शियम, देन होता है मैग्नीशियम, ठीक।
देन होता है अल्यूमिनियम। देखिए यहाँ पे पोटेशियम को मेंशन नहीं किया गया है, बट, बट यहाँ पे सोडियम को मेंशन किया गया है, तो सोडियम यहाँ पे करेक्ट रहेगा। विच ऑफ द फॉलोइंग, ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पोटेशियम, अगर आपसे ऑप्शन में पोटेशियम नहीं मांग रहा है तो जो पोटेशियम के बाद मोस्ट रिएक्टिव है वही हमारा सोल्यूशन होगा। तो सोडियम है most reactive then after potassium, तो सोडियम यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा। Next question, for the following reaction the reducing agent is, तो यहाँ पे रिएक्शन आपको दी गई है, लास्ट ईयर आरआरबी के पेपर में पूछा गया, ठीक। यहाँ पे मैंगनीज ऑक्साइड किससे मिल रहा है यहाँ पे, एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड के, और यहाँ पे क्या बन रहा है मैंगनीज क्लोराइड, और क्लोरीन बाहर निकल के आ रहा है और निकल के आ रहा है वाटर यहाँ पे, ठीक। आपसे पूछा जा रहा है कि रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे कौन है, मैंगनीज ऑक्साइड या यहाँ पे मैंगनीज डाइऑक्साइड या एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड या मैंगनीज क्लोराइड या यहाँ पे क्लोरीन। तो आपको बताना है कि रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे कौन है। देखिए मैंगनीज ऑक्साइड, देखिए ये क्या बन रहा है मैंगनीज क्लोराइड, क्या बन रहा है यहाँ पे मैंगनीज क्लोराइड। तो मैंगनीज ऑक्साइड जो है ये यहाँ पे क्या कर रहा है, रिड्यू, ये यहाँ पे लूज कर रहा है किन को, यहाँ पे आ, ऑक्सीजन को ये क्या कर रहा है यहाँ पे लूज कर रहा है। तो मैंने बोला अगर किसी के आ, कोई एलिमेंट है उससे हम ऑक्सीजन को क्या करें, रिमूव करें, तो मैंगनीज डाइऑक्साइड जो है ना यहाँ पे ये क्या हो रहा है, यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है। तो मैंगनीज डाइऑक्साइड यहाँ पे क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। तो याद रखिएगा पहले मैंगनीज डाइऑक्साइड हो गया यहाँ पे रिड्यूस, ठीक। नेक्स्ट, तो ये किस, ये क्या बन रहा है manganese dichloride, M N C L two, क्या बन रहा है मैंगनीज डाइक्लोराइड। नेक्स्ट हम देखेंगे एच सी एल। देखिए H C L, H C L से क्या बन रहा है यहाँ पे सी एल, तो एच सी एल से यहाँ पे क्या हो रहा है, तो ये हाइड्रोजन को लूज कर रहा है। तो ये जब कोई हाइड्रोजन को लूज करे ना जी, यहाँ जिससे हाइड्रोजन रिमूव किया जाए ना, तो उससे उसमें क्या होती है, ऑक्सीडेशन होती है। क्या होती है, ऑक्सीडेशन। और हमें पता है रिड्यूसिंग एजेंट क्या है होता है, वो सब्सटेंस जो हाइड्रोजन को दे या ऑक्सीजन को रिमूव करे। तो एच सी एल यहाँ पे मैंगनीज डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन को रिमूव कर रहा है और खुद क्या दे रहा है, खुद हाइड्रोजन दे रहा है। तो यहाँ पे एच सी एल जो है ना वो करेक्ट ऑप्शन रहेगा। तो एच सी एल क्या है यहाँ पे, reducing agent. Next question, in the reaction the compound A is, आपको रिएक्शन दी गई है और आपको बताना है कि कंपाउंड ए जो ये प्रोडक्ट बन रहा है ये कौन है यहाँ पे। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को किससे मिलाना है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ। तो ये यहाँ पे क्या देगा, C A C O three. Reaction already हमने कवर की, तो सी ए सी ओ थ्री यहाँ पे ऑलरेडी करेक्ट रहेगा। तो अगर आपको पता नहीं होगा तो with the help of chemical equation, balancing of chemical equation, आप इस क्वेश्चन को कर पाओ, कर पाते, ठीक। तो केमिकल इक्वेशन की बैलेंसिंग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
Next question, which gas is released on complete combustion of methane? On complete combustion of methane. तो मीथेन होता है भाई सी एच फोर, यानी कि जब आप मीथेन को कंबशन करते हो, यानी कि ऑक्सीजन क्या करते हो, मैंने बोला कंबशन, कंबशन जो होता है वो लास्ट लेक्चर में वो हमेशा होता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो वहाँ पे कंप्लीट कंबशन में क्या बाहर निकल के आता है, वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल के आता है। एंड अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है इनकम्प्लीट कंबशन, तो इनकम्प्लीट कंबशन में क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड जो डेंजरस गैस है ना वो बाहर निकल के आती है। तो this all about chemical reaction. Next lecture में हम देखेंगे names of important chemical compounds और उनके रिलेटेड chemical reactions. एक्चुअली जो केमिकल रिएक्शन है ना वो हमें पढ़ना नहीं है, बट हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है chemical reactions of important compounds, ठीक, वो हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। बट, अ, जो अंडरस्टैंडिंग है ना केमिकल रिएक्शन की वो आपको यहीं पे, अ, जाननी थी, ठीक। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे ये वाले सेशन को। तो चलिए अपने लेक्चर को मैं यहीं पे एंड करूंगा, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.